नई नेतृत्व चुनौती के दौरान jiya Shankar को नए कप्तान के रूप में ताज पहनाया गया है, जिससे उन्हें एक प्रतिभागी को नामांकित करने का अधिकार मिल गया है। वांछित ताज मजबूती से अपनी मुट्ठी में रखते हुए जिया ने अपने नए अधिकार का प्रयोग करने में कोई समय बर्बाद नहीं किया और Pooja Bhatt को नामांकित करके घर को चौंका दिया। Pooja Bhatt इस सीजन की सबसे प्रशंसित प्रतियोगियों में से एक हैं। सलमान ने भी उनके रुख की सराहना की। पूजा को चुनने का जिया का निर्णय सप्ताह के लिए अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए एक जानबूझकर किया गया उपाय था। जिया ने एक चतुर चाल में एक मजबूत चुनौती देने वाली और ताकतवर पूजा को सावधानीपूर्वक निशाना बनाया। इस आश्चर्यजनक मोड़ ने शेष प्रतिभागियों को अपने रिश्तों पर पुनर्विचार करने और घर में अपनी जगह बनाए रखने के लिए नई योजनाओं की तलाश करने के लिए मजबूर किया। बिगबॉस ने नियमों का उल्लंघन करने के लिए घर के कप्तान Abhishek malhan को नेतृत्व से हटा दिया है। उन्हें अक्सर दिन में झपकी लेते हुए देखा जाता था। बता दें कि अभिषेक को कप्तानी एक सीक्रेट टास्क पूरा करने के बाद मिली थी। टास्क जीतने के बाद बिगबॉस ने जेड को बर्खास्त कर दिया और अभिषेक को पूरा नियंत्रण सौंप दिया। सोमवार को नॉमिनेशन टास्क के दौरान Manisha Rani ने jiya Shankar को नॉमिनेट कर दिया, जिससे वह नाराज हो गई और दोनों के बीच हाथापाई हो गई। दोनों को एक दूसरे पर गंदे आरोप लगाते हुए देखा गया। सोमवार को अब्दू रोजिक ने भी शो छोड़ दिया। उन्होंने घर छोड़ने से पहले अपने चार पसंदीदा नामांकित प्रतियोगियों के साथ एक रील तैयार की। पिछले वीकेंड का वार के दौरान सलमान खान ने आकांक्षा पुरी के बिग बॉस OTT 2 हाउस से बाहर निकलने की पुष्टि की। Abhishek malhan, jiya Shankar और आकांक्षा पुरी इस हफ्ते घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट हुए उम्मीदवार थे। सलमान खान ने जैद को आकांक्षा पुरी के साथ ऑन कैमरा चुंबन के साथ साथ राष्ट्रीय टेलीविजन पर उनके अवास्तविक व्यवहार के लिए भी डांटा। उनके नामांकन वार्तालाप की प्रतिक्रिया में बिग बॉस OTT 2 के निर्माताओं ने आकांक्षा पुरी, Abhishek malhan और jiya Shankar को दंडित करने का फैसला किया। Pooja Bhatt ने इतनी कम उम्र में सफलता हासिल करने के बाद जिया और अभिषेक को अवास्तविक बनने के लिए डांटा। अनुभवी अभिनेता निर्देशक ने बुद्धिमान व्यक्तियों को ऐसी गलतियां करते देखने पर अविश्वास व्यक्त किया।